Kolkata Rape-मर्डर के बाद से प्रदर्शन कर रहे जूनियर डॉक्टर से मिलने के लिए आज अचानक मुख्यमंत्री ममता बनर्जी पहुंची। ममता बनर्जी ने प्रदर्शन कर रहे Doctors की नारेबाजी के बीच उनसे काम पर लौटने की अपील की। ममता ने कहा कि वो उनके साथ अन्याय नहीं होने देंगी। मुख्यमंत्री ने कहा कि उन्हें पद की नहीं Doctors की चिंता है। साथ ही उन्होंने कहा कि उन्हें Doctors की सुरक्षा की चिंता है। इसके बाद भी Doctors ने प्रदर्शन जारी रखने का ऐलान किया है। Doctors ने कहा कि वो मुख्यमंत्री के इस कदम का स्वागत करते हैं, लेकिन वो अपने मुद्दों को लेकर मुख्यमंत्री के साथ चर्चा करना चाहते हैं।
बंगाल की मुख्यमंत्री ममता बनर्जी आज जो धरना स्थल है वहां पे पहुंचे और जो आंदोलनकारी प्रदर्शनकारी जूनियर डॉक्टर है उनके साथ बातचीत भी किया। उन्होंने उनको ये आ, आ, बताया कि देखिए जो आपका डिमांड है वो एक दिन में नहीं कर सकता हूँ मैं, लेकिन ज़रूर आपका जो डिमांड है उस पर मैं अपने अफसर के साथ बात करूंगा। जो आप टेंडर्स की बात करते हैं वो मेरे पास कभी नहीं आते हैं, इन्हें मैं जानता नहीं हूँ। और साथ साथ उन्होंने ये कहा कि देखिए मरीजों की बीमारी का इलाज नहीं हो रहा है और लोगों की जाने जा रहे हैं और आप अपना आंदोलन वापस लीजिए और काम पे वापस लौटिए। मुख्यमंत्री ये जाकर जो प्रदर्शनकारी थे उनको बताए और उनको कहा कि आप अपना आंदोलन वापस लीजिए। इसके तुरंत बाद जो प्रदर्शनकारी है उन्होंने कहा देखिए हम बातचीत के लिए तैयार है, मुख्यमंत्री यहाँ पे आया इसका हम आ, आ, स्वागत करते हैं और यहाँ पे आके बात किए। हालांकि ममता बनर्जी ने यह भी कहा मैं यहाँ पे मुख्यमंत्री के नाते नहीं आया हूँ, आपके एक बड़ी बहन के नाते आया हूँ, आपसे ये अनुरोध करने के लिए कि आप अपना आंदोलन वापस लीजिए और काम पे आइए। और ये ममता बनर्जी आज पहुंचे जो उनका धरना स्थल है, जो धरना का जगह है जूनियर डॉक्टर का, वहां पे वहां जाके ममता बनर्जी ने ये बयान दिया। और ममता बनर्जी का ये बयान के बाद Doctors ने भी बयान दिया कि वो बातचीत के लिए बैठने के लिए तैयार है, उनके जो पांच पॉइंट डिमांड है। हालांकि पिछली बार जब ममता बनर्जी उनके लिए वेट कर रहे थे नवान्नो में और उसके पहले दो दिन भी बातचीत होने की संभावना थी, तब लाइव स्ट्रीमिंग को के विषय को लेकर ये बातचीत नहीं हो पाए। हालांकि आज ममता बनर्जी खुद मुख्यमंत्री धरना स्थल पर पहुंचकर जो आंदोलनकारी प्रदर्शनकारी डॉक्टर है उनसे बात किया, कहा कि आपका जो डिमांड्स है उस पर हम ज़रूर चर्चा करेंगे। एक दिन में मैं किसी के खिलाफ कार्रवाई नहीं कर सकता हूं, मुझे तथ्य देखना पड़ेगा, किसी निर्दोष के खिलाफ मैं कार्रवाई नहीं कर सकता हूं, तो मुझे समय दीजिए। और आप इतने बारिश में आपका आंदोलन कर रहे हैं, आपके जो घर वाले हैं वो आपको लेकर चिंतित है, हम भी चिंतित हैं। अगर आप रात को नहीं सोए हैं तो हम भी रात को नहीं सोए हैं, हम आपके लिए चिंता करते हुए रात जागे हैं, तो आप ज़रूर काम पे वापस लाइए। ये ममता बनर्जी का जो एक अपील था प्रदर्शनकारी डॉक्टर की तरफ, वो जाकर धरना स्थल में कहा है और डॉक्टरों ने कहा है हम बातचीत के लिए तैयार है। हालांकि उन, उन्होंने अभी भी प्रदर्शन खत्म करने का कोई निर्णय नहीं लिया है, लेकिन वो कहा है कि हम ममता बनर्जी के साथ बातचीत करने के लिए तैयार है।